हे गाइस तो लास्ट पार्ट तक हमने देखा था क्वीनी और बाई हुआन मेडिकल शॉप में जाते हैं, जो कि वहाँ की काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस शॉप थी। वहाँ जाने के बाद वो एक मेडिसिन को उन्हें दिखाते हैं। ये देखकर वहाँ के ओल्ड master काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि उसका लेवल सिक्स ग्रेड था, इसलिए वो उस मेडिसिन के बदले क्वीनी को थ्री हंड्रेड सिल्वर कॉइन्स देते हैं। अब जब वो घर जा रहे होते हैं, वो दोनों master दिखाई देते हैं, जो कि उन दोनों का पता करके वो लिन फैमिली के रेजिस्टेंस में पहुँच जाते हैं। और वहाँ जाने के बाद क्वीनी से उसी बनाई हुई मेडिसिन का मेथड पूछते हैं। तो जिस पर क्वीनी कहता है कि अगर मैंने तुम्हें बताया तो उसके बदले मुझे क्या मिलेगा, अब आगे। तो जिस पर वो ओल्ड master कुनी से कहते हैं कि आखिर तुम क्या चाहते हो एक्सचेंज में, हम तुम्हारे साथ यहाँ पर बिजनेस करने आए हैं, तो तुम जितनी कीमत बोलोगे हम उतनी ही देंगे। तो जिस पर क्वीनी कहता है कि तुम मेरे मेडिसिन की सीक्रेट रेसिपी जानना चाहते हो, वो भी अपनी आंखों से देखना चाहते हो, आखिर भला मैं ऐसा क्यों करूँ, तुम दोनों उस रूम से दूर ही रहोगे। तो जिस पर ओल्ड master कहते हैं कि पर जो तुम कुछ भी कहोगे हम वही करेंगे। तो जिस पर क्वीनी कहता है कि ठीक है, फिर मेरे मेडिसिन का प्राइस टेन परसेंट और इंक्रीज कर दो। तो जिस पर master थोड़ी देर सोचते हैं और फिर एग्री हो जाते हैं। इसके बाद हम उन सब लोगों को किचन में देखते हैं जहाँ पर क्वीनी एक बर्तन के सामने खड़ा था और वो वहाँ पे रेसिपी तैयार कर रहा था। तो दूसरी तरफ वो ओल्ड मैन कहता है कि वाकई में लड़का बहुत ज़्यादा चालाक है, इसने अपनी मेडिसिन को बनाते हुए दिखाने के लिए हमसे टेन परसेंट और पैसे मांग रहा है। तो जिस पर मोटा वाला बंदा कहता है कि अगर ये चीज़ सच में हुई तो ये तो हमारे लिए अच्छा है। दूसरी तरफ हम क्वीनी को देखते हैं जो कि अपनी पावर से उस मेडिसिन को तैयार करने की कोशिश कर रहा होता है। तो ये देखकर वो मोटा वाला पर्सन कहता है कि आज की यंगर जनरेशन की पावर्स हम भी तो देखें। तो जिस पर ओल्ड मैन उसके जवाब में कहता है कि ये बंदा अपनी स्पिरिचुअल पावर से उस मेडिसिन को तैयार कर रहा है। और क्या तुमने ये बात नोटिस करी जो उस बंदे की मेंटल पावर है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसको अपनी मेंटल पावर को यूज़ करना भी बहुत अच्छे से आता है। तभी तो देखो वो अपनी पावर से उस मेडिसिन को बिल्कुल इक्वल लेवल में हीट कर रहा है। तो जिस पर उसका साथी कहता है कि हाँ बात में तो दम है। अब दूसरी तरफ क्वीनी नीचे बैठ जाता है। काफी देर तक अपनी मेंटल पावर से उसे हीट करने के बाद आसपास एक अच्छी सी स्मेल फैल जाती है और उस खुशबू को सूंघ के वहाँ के सारे के सारे लोग काफी ज्यादा खुश होते हैं। यहाँ पर ओल्ड master कहते हैं कि इस लड़के की उम्र तो बहुत ज्यादा कम है, लेकिन इसका टैलेंट इसकी उम्र से ज्यादा है और इसकी मेडिसिन रिफाइनिंग स्किल्स भी काफी ज्यादा अच्छी है। और अगर मैं इस बंदे को मेडिसिन बनाते हुए खुद अपनी आंखों से नहीं देख रहा होता तो मैं बिल्कुल भी यकीन नहीं करता कि ये काम ये कर सकता है, मैं ही क्या बल्कि और कोई भी। यहाँ दूसरी तरफ क्वीनी जब अपना ध्यान लगा रहा होता है तो अचानक से उसकी आंख खुलती है और अब वो एक जगह में पहुंच जाता है पर जहाँ हेवन और अर्थ की पावर दिखाई देती है, जिस वजह से वो reborn भी हुआ था। उस पावर को देखकर क्वीनी काफी ज्यादा हैरान होता है और उस चीज को छूने की कोशिश करता है। तो हम बाहर देखते हैं कि वो जो फर्नीस होता है उसके नीचे लगी हुई आग बुझ जाती है। तो ये देखकर वो ओल्ड master कहता है कि अभी तो मेडिसिन तैयार भी नहीं हुई, तुमने आखिर अपना ध्यान कहाँ लगाया था, तुमने मेडिसिन को तैयार नहीं करा और आग पहले ही बुझ गई। तो जिस पर क्वीनी कहता है कि क्या आप ये कहना चाहते हो कि मैं फेल हो चुका हूँ? तो जिस पर master उसे सुनाने लगते हैं तो क्वीनी कहता है कि मैंने मेडिसिन तैयार कर चुकी है। तो ये बात सुनकर वो सबके सब हैरान हो जाते हैं। उसी तो क्वीनी सोच रहा होता है कि इस दवाई को बनाते टाइम मेरी मेंटल एनर्जी काफी हद तक यूज हो चुकी है। दूसरी तरफ ओल्ड master ये सब कुछ देखकर कहते हैं कि आखिर कैसे ये बंदा इतने कम टाइम पर इस मेडिसिन को तैयार कर सकता है। और रफो उसकी मेडिसिन को देखते हैं तो जिस पर मोटा वाला बंदा कहता है कि इसकी क्वालिटी देखकर साफ लग रहा है कि कितनी ज़्यादा हाई है। इवन कि कोई भी अल्केमिस्ट ये काम नहीं कर सकता, वो भी इतने कम टाइम पे। उसकी ऐसी स्किल्स को देखकर ओल्ड master को इन्हीं से कहता है कि मुझे तुम्हारे टैलेंट देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई, इसलिए हमारी शॉप तुम्हें इन्वाइट करती है हमारे यहाँ का अल्केमिस्ट बनने के लिए। जिस पर कोई नहीं कहता है कि आखिर तुम मुझे अपने यहाँ क्यों बुलाना चाहते हो, जिस तरह तुमने मेरी पिछले बार बेइज्जती करी थी वो सब कुछ दिखाने के लिए तुम्हारा बंदा कितने गंदे तरीके से हमें ट्रीट कर रहा था, और वैसे भी उसने सच ही तो कहा था कि हमारा कोई भी लेवल नहीं है। जिस पर ओल्ड master सोचते हैं कि वो लोग ऐसे ही है, लेकिन मुझे क्वीनी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है इस टाइम पे। अब वो क्वीनी से कहते हैं कि उनके बदले मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ, पर मैं तुम्हें एक चीज़ दे सकता हूँ जिससे कि तुम अपनी स्पिरिचुअल पावर को इम्प्रूव कर सकते हो। हमारे यहाँ पे इस तरह की हाईली मेडिसिन अवेलेबल है जो कि तुम्हारे कल्टीवेशन में भी हेल्प करेगी। तो जिस पर क्वीनी कहता है कि आखिर वो कैसे मेडिसिन है। अब ओल्ड master उसे बताता है कि वो हाई क्वालिटी की है जो कि स्पिरिचुअल फ्लावर और फायर सिल्क वॉर्म से बनती है और उसकी एक छोटी सी अमाउंट में काफ़ी ज़्यादा असरदार होती है। ये बात सुनकर क्वीनी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि ये तो वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है क्योंकि इससे मैं अपनी स्पिरिचुअल पावर को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर सकता हूँ और मुझे यही चीज़ चाहिए थी। अब master क्वीनी को ये भी बताते हैं कि वो बहुत ज़्यादा महंगी मेडिसिन है और तुम्हें ऐसी मेडिसिन बिना सिल्वर कॉइन के तो कहीं नहीं मिलेगी, उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई है। तो जिस पर क्वीनी उनकी डील के साथ एग्री हो जाता है और इसके बाद वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद बाई वन क्वीनी की तारीफ करती है और कहती है कि देखा उन्होंने तुम्हारी कितनी ज़्यादा तारीफ करी, तुम वाकई में हीरो हो। और जब वो उसकी तारीफ कर ही रही होती है तो हम देखते हैं कि क्वीनी की तबीयत खराब होने लगती है और वो बेहोश हो जाता है। तो ये देखकर वो लोग उसे संभालते हैं। इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें दूसरी तरफ एक बंदा दिखाया जाता है जो कि गाड़ी के अंदर बैठा हुआ था और वो कहता है कि तुम कुछ समय तक तो छुप सकते हो, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम पूरी जिंदगी भर मुझसे छुप जाओगे। याओ यू तुम्हारे पास जल्द से जल्द पहुंचने वाला है। और इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पर ही एंड होता है। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अब वो बंदा कौन था वो तो हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा। तब तक के लिए बाय।